तो स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev पे दोस्तों। तो IDBI यानी कि Industrial Development Bank of India, तो उसमें दोस्तों बैंक SO recruitment निकली है दोस्तों। स्नातक उत्तीर्ण जो कि बैचलर्स की डिग्री रखते हैं दोस्तों जो अभ्यर्थी, उनके लिए बैंक में भर्तियां निकली हैं। Industrial Development Bank of India यानी कि IDBI ने स्पेशलिस्ट ऑफिसर जिसको SO बोलते हैं उसके पदों पर दोस्तों भर्ती की अधिसूचना यानी कि नोटिफिकेशन जारी की है। उक्त पदों पर ऑनलाइन Registration की जो प्रक्रिया दोस्तों वो 24 दिसंबर से शुरू हो चुकी है। इच्छुक और पात्र उम्मीदवार जो हैं वो 7 जनवरी 2021 तक आधिकारिक वेबसाइट I D B I bank dot I N से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों ये वेबसाइट है, इसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इस वेबसाइट पे चले जाइएगा और अपना फॉर्म भरिएगा। उससे पहले दोस्तों ये वीडियो पूरा देख लीजिए ताकि फॉर्म में आपको क्या-क्या दोस्तों एलिजिबिलिटी चाहिए, क्या उसकी फर्स्ट डेट लास्ट डेट है, वो सारी तिथियां आपको पता चले और दोस्तों फ़ी वगैरह भी मालूम चल जाए। आवेदन करने से पहले पात्रता संबंधी सभी जानकारियों के लिए आप आधिकारिक नोटिफिकेशन पढ़ लें। तो दोस्तों वीडियो भी देख लेंगे तो भी आपको शॉर्ट में सारी चीज़ें पता चल जाएगी, क्योंकि जो Official Notification होते हैं बहुत लंबे चौड़े होते हैं। हालांकि उसका दोस्तों पीडीएफ का जो लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप चाहें तो उस लंबे चौड़े पीडीएफ को देख भी सकते हैं। दोस्तों रिक्तियों का विवरण की बात करें दोस्तों तो कितने कितने कौन कौन से पद हैं वो देख लीजिए। कुल पदों की संख्या दोस्तों 131, मैनेजर ग्रेड बी 62 पद, एजीएम ग्रेड सी 52 पद, डीजीएम ग्रेड डी 11 पद, असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए के 9 पद हैं। तो टोटल दोस्तों जो पद है वो 131 है। शैक्षणिक योग्यता दोस्तों क्या चाहिए देखिए जरा। डीजीएम ग्रेड डी जो कि पहला पद था दोस्तों, उसके लिए किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से 55% अंकों में ग्रेजुएट होना चाहिए, तो पहली शर्त ये है। दूसरा है एजीएम ग्रेड सी, इसमें दोस्तों मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एमसीए पोस्ट graduation पीजी के साथ electronics and communication, computer science, electronics और इलेक्ट्रिकल सूचना प्रौद्योगिकी यानी जो IT, electronics में पीजी बीई बी टेक होना चाहिए। अब दोस्तों मैनेजर ग्रेड बी उसके लिए क्या योग्यता चाहिए दोस्तों वो भी देख लीजिए, देख लेते हैं। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एमसीए में पोस्ट graduation के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स और electrical electronics and communication, electronics and communication में बीई यानी कि bachelor of engineering, bachelor of technology यानी कि बी टेक के साथ स्नातक होना चाहिए। तो दोस्तों ये सारी योग्यताएं हैं। तो अप्लाई आप कैसे कर सकते हो दोस्तों वो भी ज़रा देख लीजिए। उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर जाना चाहिए, जाना होगा दोस्तों, जो कि मैंने आपको बताया है कि उसका जो ऑफिशियल, अ, वेबसाइट का जो लिंक है दोस्तों वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप चले जाइएगा। या होम बटन पर दिए गए कैरियर सेक्शन में आपको संबंधित भर्ती के लिए लिंक पर क्लिक करना होगा। आगे की जो टैब खुलेगी दोस्तों उसमें आवेदन फॉर्म खुलने पर उसे भर के सबमिट करना होगा। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आज 24 दिसंबर 2020 से शुरू हो गई और लास्ट डेट जो है वो 7 जनवरी है। उम्मीदवार इस बात का ध्यान रखें कि आवेदन पत्र में किसी प्रकार की त्रुटि होने पर आवेदन पत्र रिजेक्ट कर दिया जाएगा, तो दोबारा इसमें वो चांस नहीं है कि आप एडिट करके सही कर पाएँ। तो दोस्तों यही IDBI bank में दोस्तों भर्ती के बारे में न्यूज़ है। और भी जो सरकारी जो भर्तियाँ दोस्तों उसके बारे में कोई भी खबर आती है, न्यूज़ आती है, अपडेट आती है या कोई भर्ती आती है दोस्तों, तो उसकी सबसे पहले जो ओरिजिनल न्यूज़ है दोस्तों, ऑथेंटिक न्यूज़ लेकर आप तक पहुँच जाऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।